Hello friends, मैं हूं Tanuj Patra and welcome to my channel. Friends, हमने अपने लास्ट वीडियो में ये देखा था कि हम अपने प्लगइन के एक्टिवेशन और डीएक्टिवेशन फंक्शंस को कैसे यूज़ कर सकते हैं। हम अपने प्लगइन के डीएक्टिवेशन और activation hooks को यूज़ करके हमने एक डेटाबेस में टेबल क्रिएट किया था, उसमें डेटा इंसर्ट करवाया था ऑन एक्टिवेशन, उस टेबल को ट्रंकेट करवाया था जब हमारा प्लगइन डीएक्टिवेट होगा, और अपने अनइंस्टॉल फाइल का यूज़ करके उस टेबल को ड्रॉप करवा दिया था अगर अगर हमारा प्लगइन कोई डिलीट करता है तब। ठीक है, तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम बात करेंगे shortcode की। तो मैं सबसे पहले काम ये करता हूँ कि इन फंक्शंस को थोड़ा कोलैप्स कर देता हूँ, ये स्पेस ना रोके ज़्यादा। चलिए, तो shortcode क्रिएट करने के लिए हमारे पास एक फंक्शन होता है WordPress में, वो है ऐड shortcode. ठीक है, इस फंक्शन में दो आर्ग्यूमेंट पास होते हैं बेसिकली। पहला है हमारे shortcode का टैग, मतलब जो यूज़र पेजेस में जाके जब कोई हमारा shortcode यूज़ करेगा, जैसे ये होम को एडिट करता है, देखिए ये जो हमने एक shortcode का Example देखा था हमने अपने सेकंड वीडियो में, तो ये जो है वो है हमारा टैग। ठीक है, तो यहाँ पे एक हम टैग रख लेंगे। तो टैग क्या रख सकते हैं, रख लेते हैं अलग टैग रखते हैं पिछले बार से, तो यूट्यूब रख लेते हैं। और जो दूसरा आर्ग्यूमेंट है वो है हमारे फंक्शन का नाम। जब हमारा ये shortcode कहीं से कॉल होगा तो कौन सा फंक्शन रन करवाना है, तो वो फंक्शन का नाम हम यहाँ पे डालेंगे। तो मैं ये कर लूँगा, यहाँ पे देख के पी एम, पी एम मैं क्यों दे रहा हूँ, सॉरी एम पी क्यों दे रहा हूँ मैं एज अ प्रीफिक्स। आप आदत रखिए कि कोई भी फंक्शन है तो आप उसके आगे एक प्रीफिक्स लगा दीजिए, तो क्या है आ, वो किसी दूसरे फंक्शन के साथ कन्फ्लिक्ट ना हो कभी भी। ठीक है, तो एम पी या फिर चले माई यूज़ कर लेते हैं, क्योंकि हमने अपने प्लगइन और एक्टिवेशन और deactivation function में भी माई यूज़ किया था। खैर वो तो कोई बात नहीं, लेकिन ठीक है, my shortcode, my shortcode. ठीक है, ये फंक्शन हो गया हमारा। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और हम इस फंक्शन को भी डिक्लेयर करेंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे function U N C T I O N function, paste कर देते हैं और पैरेंथेसिस। ठीक है, अब हमने देखा था कि हम यहाँ पे कुछ अगर रिटर्न करवाते हैं तो वो प्रिंट हो जाएगा हमारे फ्रंट एंड पे। तो देख लेते हैं वो काम कर रहा है कि नहीं। हाई प्रिंट करता है। इस shortcode को ले लेते हैं, यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। ठीक है, अपडेट करते हैं।
अपडेट पे क्लिक तो किया है, क्या हुआ? तो ठीक है, क्लिक नहीं हुआ था लगता है। ठीक है, व्यू पेज को न्यू टैब में ओपन कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे हाई आ गया। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे कुछ और लिखता हूँ, this is from shortcode, तो यहाँ पे वो आ जाएगा। ठीक है, ठीक है, चलिए इतना तो हमने सेकंड वीडियो में भी देखा था अपने सीरीज़ का। तो अब आगे काम करते हैं। अब हम पहली बात देखेंगे कि shortcode में अगर आर्ग्यूमेंट पास करना हो तो वो हम कैसे हैंडल कर सकते हैं arguments को। arguments कौन से हो गए, एट्रीब्यूट्स बोल सकते हैं हम, shortcode के एट्रीब्यूट्स बोला जाता है। तो यहाँ पे अगर मैं यूट्यूब के बाद कुछ स्पेस देके अगर कुछ लिखता हूँ, जैसे कि message is equal to I am YouTube, ठीक है। अब अगर इसको हमें हैंडल करना हो कि यूज़र ने जो भी यहाँ पे मैसेज पास किया है वो यहाँ पे प्रिंट होना चाहिए, तो वो हम कैसे करेंगे। देखिए अभी तो सिर्फ हमारा जो स्टैटिक है वही आ रहा है, तो उसको हैंडल कराने के लिए हमारे पास क्या है, यहाँ पे एक वेरिएबल है। आप कोई भी वेरिएबल ले सकते हैं। यहाँ पे एक मैं वेरिएबल ले लूँगा A double T S attributes, attributes का एक वेरिएबल ले लूँगा मैं यहाँ पे। और हमने यहाँ पे जो ये जो हमने एट्रीब्यूट यूज़ किया है, एट्रीब्यूट नेम, ये हमारे एट्रीब्यूट का की बन जाएगा। हमारा जो एट्रीब्यूट है ये एक एरे है, तो ये हमारे एट्रीब्यूट का की बन जाएगा जो हमने वहाँ पे पास किया है। तो इसके पीछे मैं कंकैटिनेट करके आपको दिखा देता हूँ, A double T S attributes, इसका मैसेज, ठीक है। सेव करेंगे इसको और जाके यहाँ पे रिफ्रेश, देखिए I am YouTube यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब इसमें ये तो हमने देख लिया कि आपको एक अगर कोई पास करता है तो वो कैसे आप हैंडल कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप समझिए कि कुछ यहाँ पे कैलकुलेशन करवा रहे हैं, कुछ आप फंक्शन परफॉर्म करवा रहे हैं और आपको चाहिए कि कोई ना कोई वैल्यू तो पास हो ही, लेकिन आपको यूज़र को रिस्ट्रिक्ट भी नहीं करना है कि उसको पास करना ही पड़ेगा, मतलब जो Default आर्ग्यूमेंट का कंसेप्ट होता है तो उसे कैसे यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो Default आर्ग्यूमेंट के लिए हम हमारे पास एक फंक्शन है, वो है आ, Shortcode A double T S attributes, shortcode attributes. ये वापस से दो आर्ग्यूमेंट लेता है। पहला आर्ग्यूमेंट है एक एरे और दूसरा आर्ग्यूमेंट है कौन से वेरिएबल में हमारे सारे एट्रीब्यूट्स हमने स्टोर किए, मतलब हमारे इस वेरिएबल का नाम। तो इसे यहाँ पर पास कर देते हैं, ठीक है। अब हमें इस एरे में की वैल्यू पेयर पास करना है, तो हमारा जो की होगा, जो हमारा यूज़र वहाँ पे एज अ टैग वहाँ पे यूज़ करा, टैग नहीं sorry, as a attribute name वहाँ पे यूज़ होगा। तो हमने यहाँ पे यूज़ किया है मैसेज, तो हमारा जो मैसेज एट्रीब्यूट होगा उसका हम यहाँ पे एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू डालेंगे, ठीक है। डिफ़ॉल्ट वैल्यू डाल देते हैं, I am good, I am good, okay, ज़्यादा कुछ ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं है, आई एम गुड, ठीक है। अभी देखिए हमने यहाँ पे अभी एट्रीब्यूट पास किया हुआ है। अगर मैं यहाँ पे आके रिफ़्रेश करता हूँ तो यहाँ पे I am YouTube आ रहा है। अगर मैं यहाँ से ये निकाल देता हूँ, अगर मैं पूरा यहाँ पे मैसेज ये निकाल देता हूँ, अपडेट करते हैं, रिफ़्रेश, वार्निंग, वार्निंग आ गई, illegal string offset message from line number 48। देख लेते हैं एक बार ये क्या बताना चाहता है। इलीगल स्ट्रिंग ऑफसेट, आहा, ओके। देखिए ये जो shortcode फंक्शन है ना, ये वैल्यू रिटर्न करता है, ठीक है। हमारा ये जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है ये हमें कहाँ स्टोर करवाना है, हमें इसी वेरिएबल में स्टोर करवाना है। तो मैं इसी को यहाँ पे कॉपी कर लूँगा, पेस्ट करूँगा और यहाँ पे स्टोर करवा देंगे। अब ये क्या करेगा, डेटा पास नहीं हुआ होगा इस वेरिएबल में, तो इसमें ये जो डिफ़ॉल्ट हम सारी वैल्यूज़ यहाँ पे स्टोर करेंगे वो यहाँ पे उसे असाइन कर देगा, ठीक है। चलिए एक बार फिर से करते हैं रिफ़्रेश। देखिए I am good आ गया यहाँ पे। यहाँ पे मैं क्लिक देता हूँ रिज़ल्ट, ताकि हमें देखने में थोड़ा सही से दिखाई दे, ठीक है। ये आ गया हमारा डिफ़ॉल्ट वैल्यू। अब एक और प्रैक्टिस क्या होती है shortcode में, जो की है जो यहाँ पे यूज़र टाइप करेगा M S G is equal to वो जो भी लिखेगा, तो ये जो की है हो सकता है यूज़र ऐसा लिखा है हो सकता है ऐसे लिख दे, ऑल कैप्स में लिख दे, कैपिटल केस में लिख दे, कैसे भी लिख सकता है वो। एक्चुअली तो ये WordPress हैंडल कर लेता है। अगर मैंने यहाँ पे कैप्स में लिखा है तो भी ये चल गया, लेकिन WordPress हैंडबुक में, WordPress plugin handbook में ऐसा सजेस्ट किया है कि हमारा जो की केस है वो हम मेंटेन रखें, मतलब उसे हम कोई एक फॉर्म में कन्वर्ट कर दें ताकि कोई कन्फ्लिक्ट या फिर कोई भी प्रॉब्लम आगे चल के ना आए। तो वो हमें कैसे करना है, हमें फिर से एक फंक्शन है यहाँ पे हमारे पास, तो वो है एरे चेंज की केस, ठीक है, एरे चेंज की केस। अब इसमें जो arguments जाते हैं वो है हमारा जो वेरिएबल है और हमें कौन से केस में रखना है। तो यहाँ पे देखिए विजुअल कोड में यहाँ पे आपको सजेशन मिल ही रहा है। तो ये हमारा केस लोअर है, केस अंडरस्कोर लोअर, ठीक है। अब ये फंक्शन है, ये फंक्शन भी हमारे एरे को रिटर्न करेगा, तो हम फिर से इसी वेरिएबल में स्टोर करवा देंगे। तो चलिए, तो हमने क्या किया, हमने यहाँ पे एक एट्रीब्यूट पास किया, एक आर्ग्यूमेंट पास किया। उस वेरिएबल में हमारा सारे हमारे सारे एट्रीब्यूट्स है। उस मैंने वेरिएबल को लिया, हमने उसका केस चेंज किया, हमने उसका जो कीज़ है, जो ये कीज़ है उन कीज़ का केस अगर यूज़र ने जो भी डाला होगा, lower case, capital case, upper case, हमने उनको चेंज करके लोअर केस कर दिया। फिर हमने चेक किया अगर कोई वैल्यू उसमें असाइन नहीं हुई हो तो डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ असाइन होंगे, और फिर आपका यहाँ पे मैसेज यहाँ पे हमने प्रिंट कर दिया। ठीक है, चलिए एक बार चेक कर लेते हैं सब कुछ चल रहा है। हाँ, सब कुछ चल रहा है। आप ऐसे ही मल्टीपल वैल्यूज़ यहाँ पे पास कर सकते हैं। अगर मैं कर देता हूँ कि समझिए नोट कुछ भी अभी रख देते हैं, इतना Example ही है, कुछ इतना सोचने का कोई प्रॉब्लम है नहीं, तो ठीक है, चलेगा कुछ भी। मैं कंकैटिनेट करवा देता हूँ उसको भी, नोट। अब देखिए अब क्या होगा, अगर नोट यूज़र ने डिफाइन नहीं किया होगा तो यहाँ पे उसको कोई डिफ़ॉल्ट वैल्यू भी असाइन नहीं होगी, तो हमें नोट को भी कोई डिफ़ॉल्ट वैल्यू असाइन कर देनी चाहिए। तो हम यहाँ पे कॉमा करके नीचे आके लिखेंगे नोट और उसको डिफ़ॉल्ट वैल्यू दे देंगे।
डिफ़ॉल्ट वैल्यू आप कुछ भी दे सकते हैं, चाहे तो आप ब्लैंक भी दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ABCD आ गया। अगर मैं ये निकाल देता हूँ तो वो डिफ़ॉल्ट वैल्यू ले लेगा। चलिए, ये हो गया डिफ़ॉल्ट वैल्यू और चेंज केस कैसे करना है वो। अब ये तो बहुत सिंपल सी चीज़ है। अगर हमें सपोज़ कीजिए कि कोई HTML पूरा रिटर्न करना है तो हम वो कैसे कर सकते हैं? हम बेसिकली क्या कर सकते हैं कि इसको मैं रहने देता हूँ अभी के लिए। हम कर सकते हैं यहाँ पे O B O B start function है और आ, दूसरा जो इसका पैर में यूज़ होता है वो है ओ बी गेट क्लियर, ठीक है, ओ बी गेट क्लियर। अब ये दो फंक्शन क्या करते हैं, ये दो फंक्शन इनके बीच में, यानी कि यहाँ पे हम जो भी HTML टाइप करेंगे वो पूरा हम एक वेरिएबल में रिटर्न कर देंगे। वो ये HTML, मैं इस HTML वेरिएबल में उसको स्टोर करवा लूँगा। तो अभी क्या करेंगे, हम यहाँ पे PHP को एंड करेंगे और यहाँ पे स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे मैं जो भी HTML लिखूँगा वो हमें HTML के वेरिएबल में मिल जाएगा। ये करना क्यों इम्पोर्टेंट है, मैंने इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं इसमें थोड़ा डिटेल स्टडी करने के लिए। तो यहाँ पे मैं लिख दूँगा कुछ एच वन यहाँ पे लगा देते हैं, कुछ ट्यूब डाल देते हैं और मैं इस एच वन को रिटर्न करवा दूँगा, ठीक है। चलिए एक बार चेक करते हैं, देखिए यहाँ पे आ गया ये ट्यूब। चलिए ये तो सिंपल सा कोड हुआ। सिंपल सा अगर आपको छोटा सा कोई HTML का कुछ बनाना है, जैसे कि बूटस्ट्रैप का कोई नोटिस हो या फिर पॉपअप हो, ऐसा कुछ, ये तब आप वैसा कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको पूरा बहुत बड़ा कोई HTML ब्लॉक आपको रिटर्न करवाना है तब आप क्या कर सकते हैं, तब भी आप ऐसा काम कर सकते हैं, तब भी ये बिल्कुल काम करेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अच्छा क्या रहता है ताकि आपका थोड़ा यहाँ पे स्पेस कम रहे, थोड़ा आपका जो ये प्लगइन का मेल फाइल है उसमें कोड इतना ज़्यादा मना भर जाए कि इसको फिर रीडेबल ना रहे। रीडेबल करने के लिए आप ये कर सकते हैं कि यहाँ पे आप प्लगइन में दूसरा एक फ़ाइल बना लीजिए। समझिए कि मैं एक फ़ाइल बना लेता हूँ notice dot P H P। यहाँ पे कोई नोटिस प्रिंट करवा देता है।
नोटिस फाइल, चलो इतना ही रखते हैं। आप समझ लीजिए कि इस फाइल में आप जो भी चाहे वो परफॉर्म यहाँ पे कर सकते हैं। इसको हम क्या करेंगे फिर, यहाँ पे जो हमने HTML रिटर्न किया है उसकी जगह पे इंक्लूड करवा देंगे हम अपने उस फाइल को। ठीक है, ये हमने इंक्लूड करवा दिया। एक बार चेक करते हैं, मैंने सेव किया, रिलोड करते हैं, देखिए नोटिस फाइल, ये देखिए ये HTML वहाँ पे प्रिंट हो जा रहा है। ठीक है, अब हो सकता है आपको कोई कंडीशन के ऊपर से आपको कोई फाइल इंक्लूड करवानी हो। ठीक है, हो सकता है कि आप कोई स्लाइडर बनवा रहे हो, स्लाइडर बना रहे हो, आप डेवलप कर रहे हो, तो उसमें यूज़र आर्ग्यूमेंट पास कर सकता है कि उसको आ, कौन सा स्लाइडर चाहिए, पोस्ट स्लाइडर चाहिए या फिर नॉर्मल इमेज स्लाइडर चाहिए, क्या चाहिए। हो सकता है सपोज़ करते हैं। तो एक मैं काम का ये कर लेता हूँ, ये जो मैंने नोटिस अभी लिखा है यहाँ पे, इसको मैं रीनेम करके बना देता हूँ IMG गैलरी। ठीक है, IMG गैलरी कर देते हैं। यहाँ पे मैं एक डिव बना लेता हूँ, इस डिव के अंदर हम इमेजेस रख लेते हैं। इमेजेस, मैं इमेजेस के लिए क्या करूँगा, मैं चलूँगा पिक्सल्स में जाते हैं, यहाँ पे हम सर्च कर देंगे कार वॉलपेपर ही सर्च कर लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए ठीक है, मैं ये इमेज लूँगा, एक बार चेक करते हैं ये URL चल रहा है कि नहीं। लोड हो रहा है, काफ़ी बड़ा इमेज है, हाई क्वालिटी का इमेज है, लेकिन कोई बात नहीं, चलेगा। सोर्स में डाल देते हैं इसको, ऑल्ट अभी ये सब निकाल देते हैं। ठीक है, ये हमारी बन गई इमेज गैलरी। तो मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ IMG इमेज गैलरी।
चलिए देखते हैं एक बार, रिफ्रेश करते हैं। देखिए काफ़ी बड़ी इमेजेस है, तो ऐसे आ गई हमारी इमेज गैलरी। ठीक है, अब अब क्या हो सकता है कि यूज़र हो सकता है कि पास करे कि उसे इमेज गैलरी चाहिए या फिर कोई स्लाइडर चाहिए। तो यहाँ पे मैं एक और पेज बना लूँगा, उसे दे देंगे slider dot P H P. ठीक है, slider dot P H P, उसमें हम कोई स्लाइडर रख देते हैं। स्लाइडर कहाँ से अभी ले सकते हैं हम, तो एक बार चलते हैं गूगल पे, देखते हैं, कुछ सर्च करते हैं, सर्च कर लेते हैं bootstrap bootstrap slider codepen. चलिए अच्छी बात है, चलते हैं कोई एक कोड ले लेते हैं किसी का codepen पे से, एक बार देखना ही है हमें। आ, कौन सा स्लाइडर, Product Slider. चलिए हो सकता है Product Slider का कोई shortcode बना रहे हो तो ये ले लेते हैं। हम करते हैं ये पूरा HTML लेते हैं, यहाँ पे कंट्रोल ए कंट्रोल सी, यहाँ चल के मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ। ये मैं आपको सिर्फ Example दिखाने के लिए ऐसा कर रहा हूँ, बाकी आपको shortcodes में ऐसे फाइल्स यूज़ नहीं करने हैं, ऐसे मतलब इंक्लूड नहीं करने हैं। देखिए यहाँ पे कैसे लिंक्स और स्क्रिप्ट्स को इंक्लूड किया हुआ है, ऐसा नहीं करना होता है। हम आगे के वीडियोस में हम देखेंगे कि प्रॉपर वे से कैसे हमें इंक्लूड करना है स्टाइल और स्क्रिप्ट फाइल्स को। यहाँ पे जावास्क्रिप्ट भी है तो इसको चलते हैं, एक सेकंड क्या हो गया, इसको चलते हैं कॉपी कर लेते हैं इसको भी, नीचे चलते हैं कोड के और इसे स्क्रिप्ट के अंदर पेस्ट कर देते हैं। अब देखिए WordPress में हमारे पास जे query तो है, लेकिन जो WordPress का जे query है वो डॉलर को यूज़ नहीं करता, वो यूज़ करता है पूरे स्पेलिंग को, जे query ऐसे जे query. तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, जे query यहाँ पे तो मैंने लिख दिया, बाकी सब में भी डॉलर डॉलर है, तो मैं काम करता हूँ यहाँ पे फंक्शन में डॉलर पास कर देता हूँ ताकि मुझे ये सारे जो डॉलर्स है उनको चेंज ना करने जाना पड़े। सेव करते हैं एक बार अपने प्लगइन के shortcode में चलते हैं। इमेज गैलरी है तो इसको मैं कर देता हूँ स्लाइडर। ठीक है, सेव करते हैं, चलते हैं यहाँ पे रिलोड करते हैं।
देखिए हमारा स्लाइडर आ गया। ओके, यहाँ पे एरो आ गया। चलिए स्लाइडर चल रहा है, अच्छी बात है। आ, किसका कोड है ये? मरूफ अल बसीर। तो थैंक्स मिस्टर बसीर ये कोड प्रोवाइड करने के लिए। आ, तो चलिए अब ये तो हमने देख लिया कि हम अलग अलग वे में कैसे कर सकते हैं। अब किसको डायनेमिक बनाते हैं। हमारा shortcode है यूट्यूब, उसमें मैं ये कर देता हूँ कि आ, क्या बोल सकते हैं इसको, पोस्ट, पता नहीं क्या बोलेंगे, मैं सोच नहीं रहा हूँ अभी। तो यहाँ पे मैं इसे हटा के जो हमारा स्लाइडर है उसको ले लेते हैं, या फिर image, image gallery dot P H P. इसकी Default आर्ग्यूमेंट हो गई image gallery dot P H P. तो हम यहाँ पे क्या पास करेंगे, यहाँ पे हम पास कर देंगे A double T S attributes और उसमें टाइप। मैंने ऊपर यहाँ पे पोस्ट लिया था, लेकिन यह लिखते टाइम मुझे फील हुआ कि टाइप ज़्यादा अच्छा रहेगा, तो यहाँ पे टाइप ले लेते हैं। ठीक है, अगर हाँ, अब यूज़र डॉट PHP तो लिखेगा नहीं, तो मैं इसे यहाँ से निकाल देता हूँ और यहाँ पे कंकैटिनेट कर देते हैं हम dot P H P attribute type dot P H P. तो ये क्या बन जाएगा अगर कुछ पास नहीं होगा तो? अगर मैं यहाँ पे टाइप में कुछ भी पास ना करूँ, इनवैलिड रिस्पॉन्स, हाँ क्योंकि हमने इंक्लूड करवाया तो ये सेव हो गया, आप चिंता मत कीजिए। हम्म हम्म अरे change key case expects parameter, okay. तो मैं सिंपली यहाँ पे क्या लिखना है, एरे टाइप कास्ट कर देंगे हम इसे, एरे यहाँ पे दे देंगे, टाइप कास्ट हो गया। अब देखते हैं, देखिए चल गया, चल गया। और हमारी यहाँ पे गैलरी भी यहाँ पे दिख गई, क्योंकि Default आर्ग्यूमेंट हमने इमेज गैलरी पास की हुई है। ठीक है, तो अभी टाइप ले लेते हैं। टाइप अगर बोल दे यूज़र के टाइप हमें चाहिए स्लाइडर, अपडेट करेगा, रिलोड, हमारा स्लाइडर आ गया। अगर वो टाइप देते हैं कि इमेज गैलरी, तो यहाँ पे हमारा इमेज गैलरी आ जाएगी। ठीक है, अब इसको तो आप जैसे चाहे वैसे स्टाइल कर सकते हैं, आप सब कर सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, तो shortcode में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि कॉम्प्लेक्स कोडिंग कैसे करते हैं। और मैंने ऐसा भी सोचा है कि इस सीरीज़ के एंड में हम कोई प्रैक्टिकल सा कोई Example पूरा बनाएंगे, पूरा एक shortcode, पूरा सॉरी shortcode नहीं, पूरा एक प्लगइन बनाएंगे। आ, तो देखते हैं कैसा चलता है वो। Thank you very much. अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर कीजिएगा। Good bye and take care.